तो देखो यार, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Ben Tanishan एजमत की तरह स्मार्ट नहीं है और इतने साल बीतने के बाद भी वो Omnitrix को सही से ओपरेट नहीं कर पाता है जिसकी वजा से वो हमेशा मुसीबत में पढ़ जाता है तो हम कैसे उमीद कर सकते हैं कि Ben इतनी जल्दी Omnitrix का Master Control Unlock कर देगा और एजमत तो वैसे भी Ben से गुसा ही रहता है और वो बोल भी चुका है कि मैं अभी Master Control Unlock नहीं करूँगा क्योंकि तुम ना समझ हो तो Master Control Unlock होगा कब और ये इतना जरूरी क्यों है आज हम इसी के बारे में जानेंगे लेकिन उससे पहले लाइक एम सुन लीजिए और जैसा कि आप जानते हैं कि लाइक एम एजमत बताता है और ये गरीबों का एजमत है जो मुझे Ben 10 के बारे में जानकारी देता रहता है अच्छा सोरे यार तो असली वाला है इन Omnitrix and when will this unlock पहले बात करते हैं कि Master Control क्या है तो देखो भई अगर आप बेंटेंगे बहुत बड़े वाले फैन है तो आपको पता होगा कि Master Control वो चावी है जिससे वो Omnitrix को अपने हिसाब से चला सकता है और उसमें मौझूद 10,912 एलियन्स का यूज कर सकता है वो भी बिना किसी परेशानी के पर फिर भी बिन अभी तक Master Control अनलॉक नहीं कर पाया क्योंकि जैसा कि एजमत बोलता है कि वो ना समझ है और Omnitrix उसके लिए ऐसा ही है जैसा कि एक 4 साल के बच्चे के हाथ में मॉबाइल है और वो धोके सिवो वाली मूवी लगा देता है जिसे देखकर आप पानी पानी हो जाते हैं पर फिर भी उसे कुछ समझ में नहीं आता है ठीक उसी तरह हमारा बिन भी Omnitrix को लेकर बिल्कुल ना समझ है अब बीच में मत बोलना तो हमने ये तो जान लिया कि Master Control क्या है अब बात करते हैं कि ये अनलॉक कब होगा तो गाइस ऑफिसियली तो ये कंफर्म नहीं है कि ये अनलॉक कब होगा पर बेंटन के एक एपिसोड में मैंने देखा था कि एजमत कुछ देर के लिए Omnitrix का Master Control अनलॉक कर देता है ताकि वो एलियन्स को पेल सके इसका मतलब ये हुआ कि बेंटन के एक एपिसोड में एजमत को ही बोलते हुए देखा था तो हो सकता है कि जब बेंटन को ही बोलते हुए देखा था आई होब ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अब एजमत आपसे कुछ बोलना चाहता है एज बेंटन के पैस आप है हिरो डाइम जल्दी से किलिक करके वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो एज घंदा बजाते ना क्योंकि हिरो लोग कभी भी नोटिफिकेशन मिस नहीं करते है झाल्दी एंदान झाल्दी से छाइब को प्रते है